नमस्कार दोस्तों, तो आ चुके हैं नए टॉपिक के साथ और आज हम बात करेंगे Cooling towers के बारे में और जानेंगे इसका वर्किंग प्रिंसिपल और देखेंगे कि कौन-कौन से ऐसे पार्ट्स हैं जो कि इस पूरी साइकिल में पार्टिसिपेट करते हैं।
जैसे कि आप सामने देख पा रहे हैं वाइट कलर का जो Cooling tower है वो है 300 टी आर का और जो ग्रीन कलर का टावर है वो है 120 टी आर का। जैसे कि आपने पिछली वीडियो में देखा होगा, मैंने air cooled chiller machine के बारे में बताया था, रेफ्रिजरेशन साइकिल के बारे में। तो उसमें हमने देखा था कि जो condenser coil है वो रेफ्रिजरेंट की हीट को डायरेक्टली एटमॉस्फेयर में छोड़ देता है। उसी तरह वाटर कूल्ड चिलर्स में Cooling tower वाटर की हीट को डायरेक्टली एटमॉस्फेयर में छोड़ता है। तो दोनों का जो प्रोसेस है वो दोनों सेम ही है और जो काम एयर कूल्ड में कंडेंसर कर, condenser coil करता है वही काम वाटर कूल्ड में Cooling tower करता है। तो आज बात करेंगे हम Cooling towers के बारे में। तो Cooling towers को दो टाइप्स में डिवाइड किया गया है, एक तो उसके डिज़ाइन बेस्ड पे और दूसरा एयर फ्लो के बेस्ड पे। तो डिज़ाइन बेस्ड पे भी दो टाइप्स के होते हैं, एक होता है ओपन टाइप और दूसरा होता है क्लोज टाइप। तो ये जो आप सामने देख पा रहे हैं ये है ओपन टाइप। ओपन टाइप इसलिए क्योंकि इसका जो वाटर है वो डायरेक्टली एयर के कांटेक्ट में आता है, बीच में कोई माध्यम नहीं रहता है, ये डायरेक्टली एयर के कांटेक्ट में आके अपनी हीट ट्रांसफ़र करता है और पानी को ठंडा करता है। और क्लोज टाइप होता है जो कि जिसमें वाटर किसी ट्यूब के थ्रू फ्लो करता है और डायरेक्टली कांटेक्ट में नहीं आता है। तो आज बात करेंगे ओपन टाइप Cooling tower में। तो आपको बीच में इसका गैप दिख रहा होगा, इसी के थ्रू अंदर एयर जाती है और इसके ऊपर लगा रहता है एक सेंट्रीफ्यूगल पंप जो कि सेंटर में लगा होता है और एक लगी होती है फ़ैन मोटर और ये है वाटर की इनलेट जो कि कंडेंसर से आ रही है डायरेक्टली और एक नीचे इसके है सम्प जहाँ पानी इकट्ठा होता है और वो पानी आउटलेट के थ्रू जाता है हमारे कंडेंसर में। जो ये आउटलेट दिख रही है आपको, इससे जाता है हमारे कंडेंसर में। तो अभी जो ये आप टावर देख रहे हैं इसमें दो फ़ैन लगे हैं, तो इसकी कैपेसिटी ज़्यादा है, इसकी एफिशिएंसी ज़्यादा है। और सामने की तरफ आपको ये पाइपलाइन दिख रही है, ये है इसकी इनलेट जहाँ से गर्म पानी इसमें इंटर करेगा। और बीच में जो आपको ग्रिल्स दिख रही हैं या जिस बैक गैप दिख रहा है, यही है एयर का इंटर करने की जगह। और जो आपको ये पानी गिरता हुआ दिख रहा है, ये पीवीसी जो इसमें लगाई गई है, फिलिंग करी गई है, उसके वजह से ऐसा लग रहा है कि बूंदों में गिर रहा है। और पीवीसी फिलिंग का काम यही है, पानी को इकट्ठा होके ना गिरा के उसको फैला, उसका जो सरफेस एरिया है उसको बढ़ा देना, जिससे कि पानी और एयर का कांटेक्ट ज़्यादा से ज़्यादा हो पाए और ज़्यादा क्वांटिटी में हमारा पानी ठंडा हो पाए। जैसे कि आप देख पा रहे हैं ऊपर दो फ़ैन लगे हुए हैं, जिससे कि इसकी एफिशिएंसी और कैपेसिटी दोनों बढ़ जाती है। और इसके नीचे जो है वो सम्प है, सम्प से जो पानी, ठंडा पानी इकट्ठा होकर हमारी आउटलेट से होते हुए कंडेंसर में ठंडा होके जा रहा है। नीचे की तरफ आप देख पा रहे होंगे दो पाइपलाइन आपको दिख रही है, ये जा रही है हमारी कंडेंसर में। तो बात कर लेते हैं इसके वर्किंग प्रिंसिपल की। जब फ़ैन मोटर एयर को सक करते हैं ऊपर की तरफ, जिसमें जो फ़ैन लगे रहते हैं वो एयर को ऊपर की तरफ सक करते हैं, तो जो साइड में आपको गैप दिख रहे हैं, इसी गैप से एयर आती हुई सीधे ऊपर की तरफ निकलती है और वो पीवीसी के बीच में से जो छोटे-छोटे गैप होते हैं उसमें से निकलती है। तो पानी के कांटेक्ट में आती है, जिससे कि वो उसकी हीट को ले लेती है और अपनी जो कूलिंग होती है वो पानी को दे देती है, जिससे कि पानी ठंडा हो जाता है। जो वाटर है और जो एयर है उनकी दोनों की डायरेक्शन अपोजिट रहती है। जो वाटर है वो नीचे की तरफ गिरता है और जो एयर है वो सेंट्रीफ्यूगल फ़ैन सक करता है ऊपर की तरफ, तो दोनों की जो डायरेक्शन है अपोजिट रहती है और जिससे कि उसका कांटेक्ट जो है जो अच्छे से रहता है।
तो ये तो बात हो गई हमारी डिज़ाइन बेस्ड पे। अब जान लेते हैं एयर फ्लो बेस्ड पे। तो एयर फ्लो बेस्ड पे इसको दो टाइप्स में डिवाइड किया गया है। एक तो है इसका नेचुरल ड्राफ्ट और दूसरा है मैकेनिकल ड्राफ्ट। तो ये जो आपको जितने भी टावर मैंने दिखाए हैं वो है आपके मैकेनिकल ड्राफ्ट cooling tower, क्योंकि इसमें लगा है सेंट्रीफ्यूगल फ़ैन जो कि एयर के प्रेशर को या फ्लो को बढ़ा देते हैं। और जो नेचुरल ड्राफ्ट cooling tower होते हैं उसमें कोई फ़ैन नहीं लगा होता है, वो नेचुरली जो हवा चलती है या जो एयर फ्लो होता है उसी पे वाटर को ठंडा करते हैं। उसका प्रोसेस का मतलब डिपेंड करता है बाहर की एयर पे, तो वो स्लोली वर्क करते हैं। जो ये वाले मैकेनिकल टावर्स हैं ये ज़्यादा इफ़ेक्टिव हैं या ज़्यादा जल्दी पानी को ठंडा करते हैं, क्योंकि इसमें मैकेनिकल जो फ़ैन लगे होते हैं उसके पावर को बढ़ा देते हैं। चलिए अब चलते हैं इसके अंदर और देखते हैं इसके पार्ट्स। तो आपको जो ये राउंड पीवीसी दिख रही है इसी के बीच में आती है हमारी पाइपिंग जो कि आ रही है कंडेंसर से हीट वाटर की, और जो आपको चारों तरफ चार ब्लेड्स दिख रही हैं इसी के बीच में लगी है हमारी पीवीसी पाइप जो कि पानी को फैलाने का काम करती है। तो जो ये ब्लेड हैं उसको इस तरीके से बना रखा है कि जब एयर ऊपर की तरफ आए तो ये राउंड शेप में मूवमेंट करें, और देख पा रहे हैं आपको इसमें छोटे-छोटे छेद हैं, और तो जब ये घूमते हैं तो पानी और ज़्यादा फैलता है, जिससे कि पानी इकट्ठा ना गिर के पूरे पीवीसी में सरफेस एरिया पानी का जो है वो बढ़ जाता है। तो ये तो बात हो गई हमारी cooling tower के वर्किंग प्रिंसिपल के बारे में और उसके पार्ट्स के बारे में। अगली वीडियो में जानेंगे इसका कुछ थ्योरी पार्ट और जानेंगे कि कौन-कौन सी ऐसी प्रॉब्लम क्रिएट होने लग जाती है कुछ टाइम बाद cooling towers में, और देखेंगे उसका सॉल्यूशन। वीडियो आपको कैसा लगा या वीडियो से रिलेटेड आपका कोई सा भी डाउट है तो कमेंट ज़रूर करिएगा। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक करिएगा। HVAC से रिलेटेड मैं वीडियो डालता रहता हूँ चैनल पे, अगर आप नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके रखिएगा जिससे कि आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।